Hello students, welcome to the PNT coaching classes, learn easily and smartly. तो आज हम पढ़ने वाले एक क्वेश्चन जिसमें बोला गया है what was the chamber of commerce. तो इस क्वेश्चन का मतलब है chamber of commerce क्या था। तो चलिए समझते हैं इसको आंसर से। तो बेसिकली स्टूडेंट्स नाइनटीन्थ सेंचुरी यानी कि 19वीं सदी के एंडिंग एंडिंग तक जो मर्चेंट्स थे, मर्चेंट्स यानी कि जो बिजनेसमैन थे, जो व्यापार करते थे, जो बड़े बड़े बिजनेसमैन थे अलग अलग रीजन के यानी कि अलग अलग एरिया के, तो वो लोगों ने मिलना शुरू किए, मीटिंग्स स्टार्ट कर दिए, आपस में मिलना शुरू कर दिए एंड उन्होंने आपस में मिल करके एक chamber of commerce को बनाए। तो चैम्बर्स का मतलब क्या होता है स्टूडेंट्स? टीम या संगठन या संस्था। ओके, तो बेसिकली एक मंडल बना दिए, एक संस्था बना दी उन्होंने कॉमर्स यानी कि बिजनेसमैन वाले लोगों के लिए। तो इस तरीके से अलग अलग एरिया के जो बिजनेसमैन थे वो लोग आपस में मिलने लगे और उन्होंने chamber of commerce बना दिए। और इस chamber of commerce को बनाने का रीजन ये था कि वो बिजनेस को रेगुलेट करना चाहते थे। रेगुलेट करने का मतलब है नियंत्रण करना, कंट्रोल करना या देखरेख करना कि सभी बिजनेस सही तरीके से चल रहे हैं या नहीं, किसी को कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। और उसके बाद कलेक्टिव कंसर्न है, यानी कि उन सभी मैक्सिमम बिजनेसमैन की जो चिंताएं हैं, जो कंसर्न है, जो परेशानियां हैं, कलेक्टिव यानी कि सामूहिक, यानी कि किसी एक बिजनेसमैन की समस्या को ही नहीं देखा जाएगा, बल्कि लगभग अगर उसी टाइप के बिजनेस के सभी बिजनेसमैन लोगों को सेम टाइप की अगर कोई परेशानी हो रही है, कोई कंसर्न है, कोई चिंता है, तो उस इशू को डिसाइड करना कि वो समस्या क्या है, उसका सॉल्यूशन ढूंढना, ये सब भी chamber of commerce का ही काम होता है। तो कुल मिलाकर के chamber of commerce का काम यही है कि बिजनेस को रेगुलेट करना, कंट्रोल में रखना, और अगर कोई भी कंसर्न है, और अगर कोई कंसर्न है, कोई प्रॉब्लम है, कोई चिंता है उनको, तो उसको भी डिसाइड करके उसका समाधान यानी कि उसका सॉल्यूशन ढूंढना। ओके स्टूडेंट्स, क्लियर है? आई होप स्टूडेंट्स आपको क्लियर हो गया होगा। अगर आपको हमारी वीडियो से कुछ भी सीखने मिला या नॉलेज मिला तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाइक जरूर करें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।